सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel success Rojgar में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे बिहार वालों खुशखबरी शुरू 2022 की ये खुशखबरी है और Bihar में 7000 स्टेशन पर 6 लाख भर्ती आपको देखने को मिलेगी, जिसमें आपको बता दें कि ये भर्ती परमानेंट होने वाली है। दोस्तों ये भर्ती किस विभाग के अंतर्गत आई हुई है, कंप्लीट जानकारी आपको देंगे और ये परमानेंट भर्ती होगी। टोटल 7000 स्टेशन पर 6 लाख भर्ती आपको देखने को मिलेगी, यानी काफ़ी बड़ी मात्रा में आपको भर्ती देखने को मिल रही है, जिसमें कंप्लीट जानकारी आपको देंगे कि योग्यता इसके लिए क्या होगा, चयन क्या होगा, आयु सीमा क्या रहेगी। मौका मत छोड़ना वरना आप बहुत पछताओगे। सो इसलिए वीडियो को ध्यान से जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपको एक इम्पोर्टेंट जानकारी देना चाहता हूं कि इस चैनल पे Bihar सरकार की हर एक वैकेंसी की अपडेट आती है और आप सभी लोगों के पास शेयर किया जाता है। सो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि लेटेस्ट आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि हम लोग आ चुके हैं अभी लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे बताया गया है कि 7000 स्टेशनों पर होगी 6 लाख सेल्समैन की भर्ती, जो कि यहाँ पे ये जो भर्ती निकाली गई है पद जो कि सेल्समैन की है और 7000 स्टेशनों पर 6 लाख भर्ती होगी। 7000 स्टेशनों पर होगी 6 लाख सेल्समैन की भर्ती। एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के तहत रेलवे ने जारी की नीति, यानी कि ये रेलवे के अंतर्गत ये भर्ती है और इसमें बताया गया है कि एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के तहत रेलवे ने जारी की है यह नीति। रेलवे की ओर से जारी नीति में कहा गया है कि प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर योजना के तहत कम से कम, यहाँ पे आगे बताया गया है कि कम से कम दो अस्थायी स्टॉल खोले जाएंगे। इसमें प्रत्येक शिफ्ट में कम से कम दो सेल्समैन की तैनाती की जाएगी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इसके साथ साथ आगे आप सभी लोग देखेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण योजना एक स्टेशन एक उत्पाद के तहत देश भर में रेल के सात हजार से अधिक रेलवे स्टेशन पर 6 लाख से अधिक लोगों को सेल्समैन की नौकरी मिलेगी। रेलवे ने इस बाबत अपनी नीति जारी कर दी है। इसके साथ साथ आगे इसमें बताया गया है कि जारी नीति में कहा गया है कि प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर योजना के तहत कम से कम दो अस्थायी स्टॉल खोले जाएंगे। इसमें प्रत्येक शिफ्ट में कम से कम दो सेल्समैन की तैनाती की जाएगी। रेलवे बोर्ड के सदस्य वित्त ने 20 मई को सभी जोनल रेलवे महाप्रबंधक को वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने संबंधी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके बाद आगे बताया गया है कि इसमें यह भी उल्लेख किया गया है कि प्लेटफॉर्म पर अस्थायी स्टॉल कियोस्क के अलावा पोर्टल स्टॉल व ट्रॉली आवंटित करने का अधिकार डीआरएम को होगा। इस बात पर ध्यान रखा जाएगा कि मौजूदा स्टॉल कियोस्क का व्यवस्था इसमें प्रभावित नहीं हो सकेगा, यानी नहीं हो पाएगा, जो कि यहाँ पे बताया गया है। इसके साथ साथ आप सभी लोग यहाँ पे देखेंगे तो आगे बताया गया है कि सभी स्टॉल कियोस्क आकार और रंग रूप में एक जैसे होंगे। इस नीति के अनुसार स्टॉल का आवंटन समाज के कमजोर वर्ग और हाशियों पर खड़े लोगों को किया जाएगा। इसमें शिल्प शिल्पकार, जुलाहा, दस्तकार, स्वयं सहायक समूह सहित केंद्र व राज्य सरकार के प्राधिकारों की मांग पर स्टॉल दिए जाएंगे, जो कि यहाँ पे बताया गया है। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि ये रेलवे की तरफ से ये वैकेंसी का बहुत बड़ी अपडेट है जो आप सभी लोग देख सकते हैं। इसमें जो बताया गया है एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के तहत यहाँ पे भर्ती ली जाएगी। इसकी भर्ती जैसे ही आएगी तो हमारे टेलीग्राम के माध्यम से, हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको अपडेट मिल जाएगा। सो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा और Bihar के किस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, जिससे कि आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट आपको मिलता रहे। और दोस्तों Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। जय।